आपको तंग करेंगे जस्ट लिटल बिट तो येस्टेड़ी आई टोल्ड यू बाउट फैरडेज लॉव एलेक्ट्रमागनेटिक इंडक्शन तो इस लॉव को बुक्स में अलग-अलग धंग से लिखा होता है कई जगा तो सिर्फ इतना लिखा होता है कई जगा फैरडेज सब्सक्राइब करेंगे की कई लॉव बनाकर दे रहे आधें के जो हैं यही एक उटीक किवेशना है बस लिखा सॉल बस मैक्सम क्या होता है कि यहां पर कई बार एन अलगा है और और अगर हम कॉाइल की तरफ ग्नेट को मूव करते हैं यह मैंगनेट है इसको मूव करते हो तो कई बार कहें किस कोईल में closely space 5-6-10-50-20 turns होते हैं तो यह number of turns है वो यहां पर आ जाते हैं बस अब लोग इसी को कहते हैं इसी मेंसे faraday के कई law निकाल देते हैं faraday is first law second law third law first law में कहते हैं कि n1 है second law में कहते हैं कि nn है third law में कहते हैं कि अगर magnet को म्रोग देंगे तो induced mf0 बन जाएगी वो सारी information तो इसी में ही आ गई तो तीन लोग ना बनाएंगे ncrt में जैसे दिया वैसे कर लेना अब एक बार ncrt की बुक में देखना जहां पर faraday's law of electromagnetic induction की statement दिये lenses law state and experiment which proves that the direction of the induced mf should always be in accordance with lenses law एक experiment देकर यह समझाएं एक experiment देकर यह समझाएं कि जो direction of induced mf0 lenses law से मिलती है यह बहुत important question बोर्ड exam में आप उसलिए paper scan करोगे तो आपको पता चलेगा every other year this question has been asked every third year तो आई जाता है by giving an experiment show prove that the direction of induced mf is as per the lenses lecture में भी दिया हुआ है notes में भी समझाया हुआ है अगर किसी ने पढ़ा नहीं पढ़ा है नहीं पढ़ा है तो समझ नहीं आए तो पूछना ठीक है अगर अगर आगया तो इस पर टाइम नहीं खराब करेंगे क्योंकि यह theoretical में जो यूज होता हूं कि सम्टिंग भी कॉल आइज मोश्टल लियम उसके बार में कुछ था मोश्टल लियम के बार में तो वह तो आप देखो मोश्टल लियम एफ काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है और आएटी में भी अगर आप पुरानी वरक्षीट सौल करना चाहते हो तो बैसिकली मान ल सब्सक्राइब कॉस्टे मेरे मेरे कंप्यूटर के स्क्रीन के अंदर गुसरी है ऐसे अंदर की तरह पर्पेंडिकलर तुदी स्क्रीन तर मागनेटिक फिल्ड इस गोईंग नॉर्मल तुदी स्क्रीन एंड इन वर्ट यह एक मैणेटिक फिल्ड और अब आप एक रॉड ले लो किसी कंडुक्टिंग मेटिकल की आयरन की कॉपर की रॉड ले लो सिनिंट्रिकल रॉड एक पत्वी सितार भी रे सकते हैं यह ऐसे एक रॉड रे और लेक्ट्र भी मैने आपको बटा है कि अगर आप इस रॉड को मूब करना शुरू कर दें तो मूब कैसे करेंगे वानलू यह रॉड तो एक मूब करने का तरीका यह कि इसका जो सेंट्रल पॉइंट है इसको हमने ऐसे मूव किया ऐसे मूव करने से क्या होता है कि जो विलॉसिटी वेक्टर है वो इसकी लेंद के 90 डिग्रीज पर है पर हम ऐसे भी मूव कर सकते हैं ऐसे कि थोड़ी देर के बाद यह रोड इधर आ जाए यह ऐसे आ जाए तो यह जो आपकी ब्लू वाली लाइन्स है ब्लू सवाइक डिए यह से यह यह तो माप्रेणिक ट कि इस डारिक्शन में जा रही है कि माईनटिक फियल्ट जा हुद है रही है माईनस एक Oh चे वैक्टैपर भूिंग माईनस दिर्टिक के लिए और अगर मैंने विलॉस्टी ऐसे रखी यह चल रहा है तो अब क्या विलॉस्टी माइटिक फिल्ड के पर्पेंडिक्लर आएगी मैंगेंटिक फिल्ड इस दियान में रखना चलो यह अलग-अलग केस्टेस हैं लेक्चर में जो किया उसे थोड़ा अलग ही करेंगे ना तो तभी फायदा होगा इसका तो हमने इसको विलॉस्टी दिये इस डारेक्शन में तो हमने देखा कि इस वायर को जस्ट आप एक अपनी पैंसिल मान लो यह पैन मान लो पैन को रख लो आप अपने स्क्रीन के ओपर लैप्टॉप किया मोबाइल के और इस पैन को आगे ले जा रहे हैं तो जब आप इंको आगे ले जाओगे तो क्या होगा पैन्के जो एंडद एंघिसमें एक बॉल डेज क्रेट हो जाती है इसको कि यूं चर्ण pra mi अने बताया आपको कि अगर आपका का Metallic Conductor है तो Metallic Conductor में Electrons का पहले होता है excess large quantity Electrons are present in a large proportion इना Metallic Conductor Blow Up बना दिते हैं इसका Metallic Conductor Blow Up means Magnified many times यह आ गया अब इसमें characteristic क्या है कि और बेहुत शारी हैं और यह ब्लू वाली माग्निटिक फिल्ड यह इस इलेक्टोण पर काम कर रही है बतलब मेंने टिक फिल्ड गोईंग इंटू फियन अब फी मेटिर अब दिक्टों में रैंडम थर्मल मोशन नहीं लेक्टर मीक्टर बदा आवगा बैडमटर मोशन बट वो रेंडम थर्मल मोशन आपरज आप जी रोग ता ओनली विलोसिटी विच इस लेफ विट विट टो इस विलोसिटी विलोसिटी मानते हैं स्पेस में अगर अमार्थ फ्रेम में खड़े तो एलेक्टरोन की बाकी सारी विलोसिटी तो कैंसल आउट करके जीरो बन गई यह विलोसिटी बचैंगा इस बास्टी विलोसिटी विलोसिटी उन die डेक्शे अब इसकी वर्यसे क्या हो गा इसमें तो नंबर ओफ एलेक्ट्रों बहुत ज्यादा है ना मेटल में कहां थेहार य्लैक्ट्रॐन के पर फॉर्स लगेगी कितनी फॉर्स लगेंगी यह फॉर्मला एबिटा फोर्स का बी क्रॉस बी किस तरफ आएगा पैन को लेफ्ट एंड में ट्रांसफर करो राइट एंड उपर उठाओ बी से लेकर बी तक उंग्लियों को घुमाएंगे तो अंगुठा किस तरफ जाएगा बी से लेकर बी तक उंग्लियों को घुमाएंगे तो अंगुठा जाएगा आपका एकी तरफ एंड ए इस तरफ जाएगा तुम विल पॉइंट इन डिस डारेक्शन बट वह वी क्रॉस बी की डारेक्शन चार्ज कौन सा यहां पर माइनस ए माइनस दब नेगेटिव चार्ज तो जो फोर्स लगेगी वह वी क्रॉस बी से उल्टी डारेक्शन में यह मैंग्नेटिक फोर्स आएगी एक एक एलेक्ट्रोन पर उसके और सारे की तरफ उनको थक्का मिल रहा है विंक पॉस्ट नांव तो उनको जोड़ से इस तिर पुश किया जारता सारे क्लेक्ट्रोन जैसे result of which electrons start getting collected on this face जब इस वायर को move करते हैं जैसी आपने motion शुरू किया बहुत सारे इलेक्रों यहां के गठ्था हो गए पहले क्या था यह सब इलेक्ट्रों यूनिफॉर्मली फैले वे इस वे यूनिफॉर्म यहां यहां पर स्ट्रेड की कमें के क्या हूँ ओग है सब्सक्रीं तो यहां पर पॉजिटीब इंडीउस्ट तिस चार जागे कि तिदेफिशंशी हो भी अब वट डिस मीड इस में जो के चाड सेपरेशन होगी इस मैट में जार सेपरेशन होगी एचार सेपरेशन इस क्रेएट तो चाहर सेपरेशन वहाइपन इस इसके अंदर एलेक्ट्रिक फिल्ड बन जाती है मतलब आपने तो कंड़क्टर को मैंने मूँव किया था आपने तो कंड़क्टर मैंने लेकिन मोशन की वरे से अंदर के अंदर electric field create हो गई और मैंने यह electric field के direction यह दिखा रहा है यह electric field के direction क्यों मैं आप समझ पाएंगे विकाज अगर हम यहां पर एक electron को imagine करें तो इस electron पर इस direction में force लग दिए तो electrons नीचे आगए लेकिन अगर आप यहां एक positive charge को imagine करोगे तो positive charge पर किस तरफ लगेगी पॉस्टिव चार्ज नीचे की तरफ अट्राक्ट होगा तो वह जिस डारेक्शन में पॉस्टिव चार्ज पर फोर्स लगती है उसी direction में electric field होती है तो electric field in this direction is created inside the conductor अब आप कोगे metals के अंदर तो electric field create नहीं हो सकती वो तो electrostatic situation थी ना यहां तो electrodynamics situation what we are doing now here is electrodynamics moving charges moving objects पहले हम electrostatics पढ़ रहे थे तो यह यहां पर अगर मां imagine कमी कलपना कर लेते हैं कि अंदर जो electric field है वह एक यूनिफॉर्म electric field है तो अब आपको मालूम है यूनिफॉर्म electric field में अगर हम electric field की value को lens से इस से इस distance से अगर मैं E को L से multiply कर दूं तो हमें voltage या potential difference मिलेगा कौन सा point higher potential पर है एपॉंट higher potential पर है क्यों वाइस एटा higher potential how can we remember that because electric field always points in the direction of falling potential यहां potential ज्यादा electric field नीचे की तरह तो potential गिर रहा है नीचे जाने से तो यहां potential को हम zero volts मान सकते हैं यहां potential को हम V मान सकते हैं तो V इतना आएगा अगर यहां potential zero है और यहां V है वी की जगह कई पार इसको E से दिखा देते हैं तो यह E into L अब question यहां कि कितना होगा तो यहां पर electrons कब तक इकठे होते रहेंगे नीचे वाले फेस पर V पर electrons कब तक इकठे होते रहेंगे तो नीचे इलेक्ट्रोन तब तक जाएगा जब तक electric field की वज़े से इसके वपर देखो जब यहां electric field बन जाएगी तो electric field भी इस electron पर force लगाएगी E times E Q times E जब यह दोनो forces balance होगी है इस force का magnitude कितना आएगा इस formula से देखो इस force का magnitude उड़ा जाएगा E into V into B क्योंकि यह वी और बी पर्पेंडिक्रार है E into V into B और दूसरी तरफ है E into E तो यह E cancel होगा है तो यह तो E आया अब voltage कितनी आएगी वोल्टेज आएगी E into N तो यह B into B into N यह था मोशनली MF का यह फॉर्मॉला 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 को मूव करने से वोल्टेज कितनी आए चलो बटाई यह तो लेक्चर में मैंने एक्स्पेंड किया भी मैंने फिर से कर दिया अगर आपको कोई डाउट है अधर्वाइस में से तो मुझे बता दो अधर्वाइस तो इतना अमने किया वो मोर्गन सफिशेंट है मैं आपको एक प्रॉब्लम करा रहता हूं तो यह फिल एक्स्पेंड आपको दे रहा हूं एक दूसरा तरीका भी है ना मोशली MF को देखने का तो जल्दी से बता लेक में बता है याद आपको क्या तरीका है ऐसे कुछ दिया आपसमें यह मैटल की स्ट्रिप है ऐसे एंसी आर्टी में बुक्स में आपने अगर आपकी वरक्षीट्स देखिए उन में यह फिगर बहुत बार मिलेगी सेप्रम यूशेप मैटल है और इसकी ओपर मेटालिक रॉ अगे पीछे जा सकती है और मैंनेटिक फिल्ट दुबारा से इस तरफ ले रहते हैं वहीं इन्टू दी प्लेइन ऑफ दी गोर्ड यूनिफॉर्म मैंनेटिक भी अब दुबारा से हम पूछते हैं कि अगर यह मूव करना शुरू कर देगा इस तरफ तो ए और बी के बीच म आए और अगर यह चल रहा है तो ए और बी के बीच में जो एमफ यह बोल्टेज आएगी और हायर भी आपको बता चल गया कौन सा आएगा हायर एंट कौन सा आएगा हायर पोटेंटिक पर कौन सा आएगा तो वह हमेशा ऐसे देखा करो बिटा जहां इलेक्ट्रों आएंग पूर्ष इन पर नीचे की तरफ एक तो एलेक्ट्रों यहां नीचे वाले एंट पर कट्थे होंगे रोएंट का या प्सक्वर के सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब करें को दूसरी तरीके से कैसे देख सकते हैं यह A, यह B, यह C, यह D, नहीं तो अगर मैं इस डिस्टेंस को X मान था हूं तो Dx by dt कितना आएगा, यह velocity है, तो जब यह red wire move करती है, when this red wire is moving, the area of this circuit is changing with time, यह से हमने कल किया था कि नहीं, induced TMF, किया था ना, area change होता है, तो flux associated with A, B, C, D area is B dot Ds but B is uniform, तो integral Ds ते आपको इस rectangle का area मिलेंगा, length, यह B dot Ds vector को S vector ले देगा, तो यह आप देखो, right hand rules है, हम B और S को S vector को आप अंदर की तरफ ले सकते हो, कल mention जैसे हम नहीं किती cultures, इस sense को positive sense मान लेंगे, तो S vector भी अंदर की तरफ आजाएगा, और B vector भी अंदर की तरफ तो यह आजाएगा, B, S, C, D, यह flux आगया, A, B, C, D, लिखे या ना लिखे, S कितना है, area of the loop, L into X, और induced TMF क्या होती है, D by dt of DLX, B और L constant है, Dx by dt, Dx by dt is V, तो magnitude में induced TMF आपके पास आगे, कोई आर्टिकल आपस को करने का दूसरा तरीका है, आपके आपके, आगे मैं पेटे समझ गया, चलिए, closely follow करना पड़ता है, इसको समझ में आएगा जिसके मन में हंगर है, बाकी formality के लिए पढ़ने वाले दिन चले गए, एक question जो आज का है वो कराऊँगा, बस एक अमेरी किता है, आएगा पार क्या है, आएगा पार किता है, इसकित्रवी नह वाएगा, मैंभा सर्मा इस दूब लिए झाबकर मॉपट के जोएट आएगा, भी बासरा दो ट्यूंट, देन विल डिस्कुस्ट के ट्राइं ओनली फर्स्ट इन सेकंड पार्स फर्स्ट वन पार्ट अटाइम मुव स्टेप बाई स्टेप रिक्टांगलर कॉल है मनोप कंड़क्टिंग लूप है यह नहीं नहीं किया वह पर अंडर्सुड है यह कंड़क्टिंग है तो कम्या रह जाती है बुक्स में भी बिंग पुल्ड आउट फिल्ड विद युनिफॉर्म विलॉस्टी वी अब इसमें इंपॉर्टन चीज है कि कि इसके स्पेड भी चेंज हो रहे हैं तो मैंने कौर्स लगा ली है तो यहीं मैंने क्लास में बतहादा कि विलॉस्टी पी और हम एक्स्टर्न ल वह अपलाई कररें है तो मतलब हम जो फॉर्स एप्लाई कर रहे हैं उसको बैलेंस करने के लिए इक्वल मैंगनिचीड और पॉर्स ऑपुजिट डिरेक्शन में जरूर लग रही होगी अब आप कहोगे क्यों क्यूंकि तभी तो विलॉस्टी को कॉंस्टेंट रखने के लिए नेट फॉर्स जीरो लूप अब करंट बता ला इस लूप में करंट कब निकलेगा जब इंड्यूस्टी एमफ पता चल जाएगी उसको रिस्टेंट से डिवाइड करेंगे तो करंट आ जाएगा तो आपको इंड्यूस्टी में कितनी आएगी बहुत ही असान तरीके से निकाल सकते हैं पहले त इस दिक फिड्ल वाहर है सिखफ एनम में आईगी अब आपको को यह तो समझ नहीं आए है जाए हम क्या करते हैं हम कि सी भी इंस्टेंट पर किस लेंट को एक्स मान लेते हैं इसको एक्स मान लेगा तो इंड्यूस्ट क्या होती है लूप में अर्भ यूस्टी है रेत ऊफ of change of magnetic flux over time magnetic flux कितना आएगा लूप में तो वो आ जाएगा क्योंकि यह एरिया ना यह एरिया अंदर है बी डॉट दीएस और दीएस वेक्टर की डारेक्शन तो हम अपनी चतुराई से मेंगेटिक फिल्ल की डार्विचन में ले सकते है थो दीएस पॉसज जीरो पोसज इज वन पी यूनिफॉर्म और लेको कि इसमें बी उनिफॉर्म है वे की वैरिया टाइम के साथ ने ढ़र रही है लेकिन फ्लक्स की वैल्य के चाहिए क्योंकि एरिया आप दी लूप इतना एरिया किसी भी टाइम पर एक्स इंटू अब अगर हम डिफाई वाई डिटी करेंगे तो इंड्यूस टीम अफ कितनी आईगी वी एल डिएक्स बाई डिटी करके तो यह आपके पास आजाएगा फिटा एक और चीज देपीची आप यह तो मतलब मैंने आपको वैसे भ बहार आए और एनम में जब यह वाला आर्टिकल देखते हैं यह भी हमने किया था था ना वह इमोशनली एम तो यह बोड में भी आयों है यह आपके पास अगर मैं इस कंडुक्टर को ऐसे विलॉस्टी देता हूं तो एम एफ इंड्यूस्ट होती है यह और बी के बीच में अगर मैं ऐसे विलॉस्टी देता हूं तो मैंने लेक्चर में बताया आपको कि इस विलॉस्टी के दो कॉंपनेंट्स बनाने एक ऐसे बनेगा और एक ऐसे इसको वी परपेंडिकलर बोल देते हैं और यह मांग्टिक फिल्ड भी है तो वी वी परपेंडिकलर इन्टु ले अगर यह बैक कंडुक्टर इसे ट्रांसलेट करना शुरू कर दे ऐसे तो इंडूस्टी आएगी ऐसे मूप कर रहा है विलॉस्टी इसकी ब्लू वाली बैक्टर की तरह स्नुम्हें जा रहा है तो क्यों नहीं बताया था आपको अगर मैं ऊसको मैंग्निफाइ करके देखूं ऐसे तो इसकी थिकनेस ए इद है बहुत कम यह यहां से यहां दे यहें और र्ड लैट कम बैल्यू Nachट कंन से दे क्या होता है यहां पर जो इलेक्ट्रोन है bu है जो इलेक्ट्रोन यहां पर है यहां पर जो electron है उसकी velocity ऐसे magnetic field अंदर की तरफ और यह V और यह B V across V आएगा इस तरफ तो electrons इस face पर कट्खे होंगे यहांपे और इस face में कि अई की कमी आएगी मतलब इस तरफ तो electron कट्खे हो जाएगे इस तरफ एलेक्ट्रों की कमी होगे तो जो BV into L L कम तब यह thickness आएगी thickness यह बहुत ही कम है तो मतलब induced TMF next zero आएगी अगर इसकी यह wire thin wire है तो इसकी डामेंटर को zero लेना हो तो induced TMF zero आजे आएगो आपको यह argument समझ में आ गया लिए अगर यह समझने वाली चीज है इसको जरूर कर ले तो अगर velocity ऐसे है तो उसके तो component बना लिए जाते हैं एक ऐसे और एक ऐसे और जो वी पर perpendicular है वह तो contribution देगा induced TMF की प्रतिए और बी के बीच पर और वी प्यारल जो है वह induced TMF के लिए कोई contribution नहीं देगा ठीक है तो यह यहां पर भी यूज़ कर सकते हैं और अलग अलग जगा पर यह यूज़ होगा तो यह यह जो मैंने अभी पता है कहां काम आ रहा है कि मैं अभी अभी आपको बात तरदा यह इसमें कहां काम आ रही है इसमें यह काम आ रही है कि NO और MP में कोई induced TMF नहीं आई और OP तो बाहर है तो आपको लग रहा हो कि मैं इस छोटी चीज़ करने के लिए बार-बार क्यों बता रहा हूं विक्वाज यह यूज़ होगा अल करन तो आई जाएगा है ना यह बीवी एल कि तो कुस भी नहीं है ना करण की वैल्व आ गई आपके पास बीवी एल अपॉन आट कि मैंनेटिक फोर्स कितनी लग रही है लूप पर अब करन चल रहा किस तरफ है लॉजिकली देखो जाए तो इस तरफ वाली मैंनेटिक फिल लीका होड़ी अंदर के तो करण्ट को ऐसे चलना चाहिए कि एम मैंनेटिक फिल्ड उसी तरह आई यह करण्ट की फ्लो की डायरक्शन है मैंने फोर्स कितनी लगेगी लूप पर ओपी पे तो कोहीं नहीं लगेगी मैंने फोर्स इस तरफ किस तरफ और मैंने फिल्ड इस तरफ तरह का फॉर्मला होता है आई-एन वेक्टर क्रॉस फी लिखिए तो आएल क्रॉस B किस तरफ आएगा लए क्रॉट से ऊपर की तरफ आएगी नीचे वाले kandुक्टर में फॉर्स लीचे की तरफ आएगी पेस अपस्में तरा स्रफ इनम में फीर्ट ऐस से है तो तो अपोष अब हो फोर्स आएगी इस तरफ कितनी आएगी फोर्स जूटो मागनिटिक फील्ड आई एल क्रॉस बी क्योंकि नाइटी टिग्रीज पर है आई एल क्रॉस बी का मैंगनिचुड आई इन बी हो गया इस तो फोर्स होगी आई की वैल्वी पुट करो डी स्क्वेर यहां से एल स्क्वेर वी अपॉन आ यह मैंनली फोर्स और मैंनल एक्रियर तो मैंटेन दिविल्डासिती जो मैंनल इस एक्टनल पॉर्स जरुम जब्रों मेरलों यह जो कैपिटल एफ है यह कितना ही वहां Cay Oczywiście इस्यावन इंटर्नल फोर्स में पीजिक्ट की फोर्स पावर डिलिवर्ट बाई डी एक्स्टर्नल फोर्स पावर डीलिवर्ट का मतलब यह बेढ़ा देखो इस पार का फॉर्म आता है फ्ट दॉट ए तो f की वैली तो तो पी आ जायाएगा यह यह आजाए कि पावर डिलिवर्ट बाई एक्स्टरनल फॉर्स पावर का मतलब इसको कितना वर्क करना पढ़ रहा है पार उनिट टाइम एनर्जी खर्च कर रहे है कि नहीं है पोर्स लगेगी और डिस्प्रेश्मेंट आएगी तो वर्क तो होगा एनर्जी खर्च करनी पढ प्रेक्शन में फ्प और वी भी विलॉस्टी भी उस तरफ है पॉंस्टेंट विलॉस्टी है न पॉस जीरो अब थर्मल पार डैवलप इन ती रूप का मतलब यह है कि जो करन्ट फ्लो कर रहा है उसकी वज़से प्रति सेकंड कितनी एनर्जी उसमें हीट की फॉर्म में ड कि एक्सटेनल एजेंट ने जो पर सकेंड एनर्जी खर्च की सब्सक्राइब ने अधे वह दोनों सेम आ गया है अनस्य एक्सटेनल एजेंट जितनी भी पर सेकेंड एनर्जी स्पेंड कर रहा है इस लूप को बाहर पुल आउट करने में एफट लगाना पड़ रहा है क्योंकि अंदर की तरह फोर्स लग रही है तो उसमें इसको वर्क करना पड़ रहा है तो पूरा का पूरा इसके अंदर हीट की फॉर्म में जो पॉर्म इन घुड़ सब्सक्राइब कर डीयोट यदि फर्ट पर रहुड भॉर्म में राख्या से ट हर पॉर्म सब्सक्टी